लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें कि भूल парी अल्ट्रा अल्स सित्व्स्न थैस अल्ट्रा जैस करें proposed to 서 मा, बाबु जी चल्ट ए बाई, इदर से नहीं मगर वो मेरे पती है ये कैजियों के जाने का रास्ता है, आप उदर से जाए चल्ट अरे आर्ती बेन आप कहा थी, नहीं तो आप ही को देख रहा था गुपता जी, अभी अभी नहीं लाए है हाथ कड़ी डाल कर येने बचा लीजी, गुपता जी आर्ती बेन हिम्मत रखिये, ऐसा भी क्या है सच सच बताए ये बच जाएंगे ना मैं क्या कहूँ, मैं तो पूरी कोछिश कर रहा हूँ बॉरिंग साथ नमसे टप्राव साथ बॉरिंग साथ मिलोर्ड, ये चेरा जिस पर इस वक्त मासूमियत और बेचारगी की सिवा कुछ नहीं है ये चेरा नहीं, ये एक नकाब है वो नकाब जिसके पीछे एक संगदिल खुनी चिपा हुआ है मिलोर्ड, कौन नहीं जानता के मरने वाले शिरी रामकृष्न उबराए इस शहर के बहुत बड़े करोर पती थे जिनके पैसे पर ना जाने कितने स्कूल, कितने धरमशाला और कितने विद्वा आश्रम चल रहे हैं ये मुल्जम अपने आपको एक संगीत कार कहता है 18 दिसंबर की रात, ये मुल्जम मिस्टर दीपक वर्मा अपने दिल में पैसा का लालश लिये हुए उनके घर पहुँचे लेकिन मिस्टर उबराय को पहले पता चल चुका था कि वो एक म्यूजिक स्कूल खोलने के बहाने लाखों रुपया लेकर अपने लालश का कुवा भरना चाहते हैं उन्होंने पैसा देने से इंकार कर दिया और मिस्टर दीपक वर्मा एक वहशी बन गए आदे घंटे के बाद जब वहां से निकले तो अपने पीछे मिस्टर उबराय की बजाय मिस्टर उबराय की लाश छोड़ कर जा रहे थे I object my lord सरकारी वकील साहिब मेरे मौकल दीपक वर्मा पर बोल जाम लगा रहे हैं जो थावित नहीं कर सकते जिनाविया आली माना कि 18 दिसंबर को मेरा मौकल दीपक वर्मा तारे 8 बजे और 9 बजे के दरम्यान मिस्टर उबराय के घर पर था और यह भी माना कि पोस्ट मार्टम रिपोर्ट के मुताविक खून 9 बजे के आसपास हुआ है लेकर उससे कहीं यह तो थावित नहीं होता कि खून दीपक वर्मा ने किया है हर कारी वकील कोई सबूत कोई गवा नहीं दे सके तो यह थावित कर सके गवा है यूर अनर एक ऐसा गवा जो मुकदमे की खोई हुई इस कड़ी को जोड़ेगा दीपक वर्मा के हाथों मिस्टर उबराय के हुए खोन का चश्म दीद गवा है मिस्टर प्रमोद वासवानी जी हाँ मेरा नम प्रमोद वासवानी है मिस्टर वासवानी 18 दिसंबर की रात आपने अपने घर से मिस्टर उबराय के घर में जो कुछ देखा क्या आप उसका बयान दे सकते हैं जी हाँ, मैं अपने खिड़के के पास खड़ा था, तो मैंने देखा, कि ये साब मिस्टर उब्राय के ड्राइंग रूम में बैठे हैं, मिस्टर उब्राय हाथ उठा उठा कर चिला चिला कर कुछ कह रहे थे, क्या कह रहे थे, ये तुम्हें फासले को ये सुनने ही सका, फिर पिर खड़े हो गए, उन्हें इस ब्रूम झाला ह lleg अए और कर उनने क्या क्या, आप घबराय हा ये नहीं गभ़डाईए नहीं ही ता फिर उन्हें क्या क्या ये अक्यों said occurring this ये जूत है, ये सच है और सिर्फ सच है, ये जूत है. J वाही और सबूत की रोश्णी में तुम्हारा चर्म एक बद्रुमा और की तरा इस दालत के सामने आ चुपा है नहीं, मैं बेकसूर हूँ, वकील साहब मैं बेकसूर हूँ अधालत आज के लिए बरकास की जाती है आप क्या चाहते हैं मैं मुकदमा हार जाओं ने ने मैं आपको ये कहने नहीं आया हूँ तो? मैं तो आपको ये बताना चाहता था कि मैंने अपने मौकल दीपक वर्मा को निर्दोश होते भी जुर्म कबूल करने को तयार करा लिया अगर आप अदालत में फांसी के बजाए उमर कैट की दर्खास करें देखिए एक निर्दोश को फांसी के तक्ते में पहुचा कर मेरे लिए बहुत जुरूरी है आप शहर का कोई भी पेपर उठाकर देख लीजिए फ्रंट पेज पर इसी मुकदमे की चर्चा है अगर इस आदमी को फांसी नहीं हुई तो मेरी वकालब का लोहा कौन मानेगा देखिए देखिए आइम सॉरी मिस्टर गुप्ता मैं आपकी मदद नहीं कर सकता आर्थी जिन्दगे की हर जंग में तुमने मेरा साथ दिया अब तुम्हारे आसुओं को देख कर क्या मैं ये समझ लो कि हम ये जंग हार गए नहीं, बिल्कुल नहीं आर्थी, इन बच्चों के लिए तुम ही सहारा हूँ तुम अरुन जी क्या हो अरुन जी बबुजी देखो बेटे तुम्हारी माने हमारे लिए बहुत तकलीफे सही है उन्हें तकलीफ मत देना नहीं दूँगा बबुजी और कोमल तुम्हारी छोटी बेहन है उसका ख्याल रखना रखूंगा बाबुजी तुम पर हमारी बहुत उमीदे हैं बेटे आर्थी बेन गुप्ता जी क्या कहा ठक्राल ने बहुत जिद्धी आदमी हैं मैंने उसे कहा कि अगर वो फांची की सुदा न दिलवाकर सिर्फ उमर कहाद करवा दे तो दीपकोर्ट में कहादेगा कि खून उसने किया फिर भी फिर भी फिर भी क्या फिर भी नहीं माना हो ये भगवान अब क्या होगा अब तो भगवान ही कोई चमतकार करे के तो क्राल के दिल में रहम आ जाने तो उसने तो पूरा जाल फैला दिया कि दीपक को फांसी की सुदा ही मिले वकालत एक शत्रंज का खेल है मिस्टर उबराय ये तो किसी-किसी को आता है मैं चाहू तो दीफक वर्मा को छुड़ भी सकता ह경 पांच-दस साल की गैद भी करवा सकता हूं और अगर मैं चाहूँ तो उसे फांसी के फंदे पर लट्का भी सकता हूं किसी बात के तो पांच लाख रुपाय मैंने दिया हैं आपको चांदता हूँ वो जिन्दा रहा तो तुम मर जाओगे लेकिन उसे मौत और तुम्हें जिन्दगी दिलवाएगा कौन मैं ठकराल पांच लाख रुपेया इस काम के लिए कुछ ज्यादा नहीं है मिस्टर रूपलाल उबराए माँ, कहां जा रहे हो, माँ? अरू पेटे चली मेरे साथ फिजूल की बखवाज सुनने का मेरे पास वक्त नहीं है कामिरी तुम मेरी बीवी हो नहीं, मेरी बीवी थी मैंने तलाब के सारे कागदा साइन करके भिजवा दिये है और बच्चे के बारे में तुम बिलकुल फिकर मत करना तुम्हारे बगार वो भी सुखी रहेगा अग मैं भी ए शांता, इधर ख़ड़ी क्या कर रही है जाके उदर बच्चे को सुलाती क्यों नहीं जी साथ तुम्हारे साथ पिकर्ण कर तुम्हारे साथ बच्पक्राओ ढूम्हारे साथ यकेसे? पिक मांग, ईयों हाप्जी चर्राषण साथ मैं, आप, आप थोड़ी दया करेंगे, नौ, मेरी मेरी छोटी-छोटी दो बच्ची है वो, आपको आपको दुआ देंगे, ठक्राल साप बहुत दुआ देंगे भाय, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, तुम्हारे वकील के पास, न तो कोई जबूत है więcej हुआ जिसके पास, जबूत है झूँला, वो निर्थोश lleva कहा दे यहोड़ीं साधा तो तुम क्या चाहती हो के कहने पर करद यह केस हार जाओं पहण आप सबस्त देंगे लेकिन हांसी की कोशिश ना कीजिए आप टेस जीदना जाते हैं न आप उन्हें उम्र कैद की सजा दे दीजे काल कोठरी में पड़े रहेंगे लेकिन लेकिन जिन्दा तो रहेंगे मेरी बच्चे अना तो नहीं होंगे कितने ही साल क्यों नहूँ मैं उनकी राह में काट लूँगे लेकिन ठकरा साथ बाजी नहीं, ठकरा साथ बाजी नहीं, बाजी नहीं, बाजी नहीं देखो, मैं तुमारे लिए कुछ नहीं कर सकता तुम जाओ याँजे नहीं, ठकरा साथ, नहीं कर दो कर दो जो होना था सो हो गया अगर कपराने की कोई बात नहीं है हां तुम जवान हो बच्चे पालने हैं ना अगर कोई कामकाश की जरूरत हो तो मैं दिलवा दूँगा समझ गई ना ना अपने आपको बे सहरा मत समझो तुम्हारी देख भाल मैं करूगा हां समझ गई ना मैं नीच तुमीने तुने मुझे हाथ लगाया मैं तुस्से फीक मागने आए थी अपने सुहाग की और तु छी लेकिन वो देख रहा है ठक्राल वो देख रहा है एक दिन तेरे पाप तेरे सामने आएंगे ये एक दुखी औरत की बद दुआए है एक दिन ऐसा होगा ठक्राल और एक दिन ऐसा जरूर होगा की तु तु रहम की भीक मागेगा भीक और कोई तुझ पे रहम नहीं खाएगा कोई रह्म नहीं गाएगा यह यह मेरा शिराप है तुझको चाहिए हलो मैं उबराय बोल रहा हूँ सुना है आपके पास दीपक वर्मा का वकील आये था और आप थासी के बद्रे उमरकाइद का सुच रहे हैं मिस्टर उबराय आपके भाई साब के खोनी दीपक वर्मा को फासी होगी सिर्फ फासी कमाम सबूतों और गवाहों के बिना पर अदालत दीपक वर्मा को स्री रामकृशन उबराय के कतल के जुर्म में ताजिरात हिन दफा 302 के तहट सजा मौत करार देती है आपको किसी से मिलना है कल सुबा दीपक वर्मा को फासी हो रही है बास्वाने इस गवाही के मैं तुम्हें पचास जार रुपए दे चुका है जहगडा क्यों करते हैं अब राय साहब एक पचास जार रुपए के और ज़रूर है पे मिल जाएंगे कब कल प्रॉमिस अशे है अगारे प्रॉमिस प्रॉमिस यह गड़ों प्रॉमिस अगड़ों इस खज़ों ज़ुए बास्थ प्षिछने पर सोबहा, ऩरी तरी तो फिर मेद आफ हो वाहा गहा? जा daha वहीं, आप तम हम… सबनी यह पिसो कील अ चलिग डिजिए वो निर्टोश है, मैं जानती हूँ, फिर किसने किया था? वो कुम, किसने? सुना आपने, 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 आपने सुन लिया, इसने क्या कहा, इसने कहा, दिपक वर्मा निर्दोश है, दिपक वर्मा ने खुन नहीं किया, आपने सुन लिया ना, भैसाब आपने सुन लिया, इसने क्या कहा, आप समने सुन लिया ना, आप सब लोग फुलीस के सामने य अब फिकर मत करो बहेंजी, पुली साम यही कहेंगे आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत शुक्रिया मैं अभी जाके उनको बताती हूँ, हे बगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा, हे अर्जुन शरीर तो एक शुक्रिया इदर अजल दिकीजे क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? यह गाड़ी खराब हो गई है सेंट्रल जेल यहां से दो किलमेटर दूर है आप पैदल चले गई है किलमेटर है भगवान आप पर्णा से दो जाप उस çıkar प्रेटर में क्यादय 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 पॉड़ी को ले जाने के लिए कागजात तयार हैं आईए दस्तखत कर दीजिए पॉलीस में रिपोर्ट की सारे हस्पिटल्स ने फोन किये मगर तुमारी मां का अभी तक कोई पता ने चला बेटे लगता हो ये गम जेल नहीं सकी और ओभी दीपक के साथ बगवान के पास चली गए मैं तुम जूठी तसलिय नहीं दूँगा बेटे सच बता हूंगा तुम्हारी उमर में जिंदगी बच्चों के लिए खेल होती है मगर तुमारे लिए जिंदगी अब खेल नहीं है एक जंग है जंग अपने माम आपके बताएवे वसूलों के साथ साथ तुम्हें ये जंग लड़नी पड़ेगी उरुन लड़नी होगी ये जंग लड़नी होगी ये जंग तुम्हें ये जंग हुआ, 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 हुआ Aaaaaaaa । जिल जाएंगे हर जिल जाएंगे हर तुम अगर संगे जिल जाएंगे हर बदन इतने ही जंग है जिल जाएंगे हर बदन इतने ही जंग है जिल जाएंगे हम जिल जाएंगे हम तुम अगर संग है जिल जाएंगे हर तुम इतने ही जंग है जिल जाएंगे हर तुम इतने ही जंग है जिल जाएंगे हर तुम इतने ही जंग है मेरे भूप पे ये गी तेरी रीत से मेरे जीवन में दिखरा संगी मेरा सब मुझ के देने है जिल मुझ के देने मेरे जिल जाएंगे हर तुम इतने ही जंग है तुम इतने ही जंग है दीपक वर्मा का प्याना साथ हजार रुपया साथ हजार एक, साथ हजार दो, अट हजार आज दीपक वर्मा का घर निलाम हो गया उसके बच्चे अनाथ हो गया घर से बेघर हो गया उसके जिम्यदार तुम हो टक्राल, तुम मैं? मैं कैसे? आखर पता लगी गया ना, के दीपक वर्मा बेक उसूर था तुम भी कमाल करते हो गुपता दीपक वर्मा बेक Accessий था, यह तुम्हें शुरू से जानता था लेकिन मेरा काम था उसके फासी दिलाना मैंने दिला दी एर्मानीं चैये तुम्हें खख्राल, कानून की तल्वार से कानून का ही खून किया तुमने इसो की घर को बर्बाद कर दिया तुमने बताओ कर जाहेंगे यह बच्ते गुपता जी मैं आपको एक मश्वरा देना चाहता हूँ बिलकुल मुफ्ट सरकार ने बहुत सारे अनाथा आश्रम खोल रखे हैं भेज दीजी कहीं चलो डेवर इसे अपना ही घर समझो लो खाना खाले बहुत भूक लगी है न है हिंदू बेटा इनका ख्याल लगा जिलिए जरा अंदर आईये मुझे कुछ बात कर दिये आपसे आए आया इसे इनका ख्याल लगा अजी आये ना मैं कहती हूँ आप इस घर को समझा क्या है जिसे देखो उठा लाते हो बच्चे भूके है अनाथ हो गया मिचारे मेरे बाप ने आपको ये मकान इसलिए रहने को नहीं दिया था कि इसे अनाथ आश्रम बना डालो देखो जी मैं कह देती हूँ गली कुडे का करकट इस घर में मतला ना इन्हें रोटी खिला नहीं थी खिला दी बस हो गया मुझसे ये जंजल नहीं समाला जाएगा कह दो इनसे चुप जाओ शांती चुप जाओ हिंदू जी खाहिए दोनों वो लोग चलेगए पापा काम नहीं होसला ना छोड़ करताम ना जहान का होसला ना छोड़ करताम ना जहान का वो बदश रहा है बेक रंग आमान का रंग आसमान का ये शिकार दिखा नहीं कितना रंग है सकते बूर ऑम फसकर नहा है कि वे वेरणे सबस्किन नहीछ प्लिमे कैवachsen कि वे लिए दिबनो слож कर दो दोदेंगे सूरज चांद का रोचा पाग लगा कर हम दोशन कर लेंगे पन्धिया रोचा मां नहीं या तलग दिल में केम बंद है जिन्दगी हर तन्थ इंग जन्ग है जिन्दगी हर तन्थ इंगे जीत जाएंगे हम जिल जाएंगे, गुफवा एंसक्द जाएंगे जिन्दी हर कर एकमें जाएंगे जिन्दी हर कर एकमें जाएंगे जिन्दी हर कर एकमें जाएंगे अंसक्द यह सब टाइप कर वा लेना और कलियर पेपर्स पर्ड़ में प्रेजन्ट करना है जी सर् और वो ठकराल साब ने जो केस जीता है उसकी पूरी फाइल कोट के रेकॉर्ड रूम से मगवा लेना जी सर्, सर आपसे एक बात पूछू आप खुद इतने बड़े वकील हैं फिर ठकराल साब के सारी फाइलने मंगवा कर आप क्यों पढ़ते हैं I'm sorry, सर्, मैं कहीं आपसे कोई गलत बद कह गया हूं तो नहीं कोई बात नहीं मैं ठकराल साब के आइसानों के वज़े से वकील बनाओ मनसूख उनके हर दाव पेच, हर तरीके, हर चाल को अच्छी तरह समझना चाहता हूं इसलिए कि एक मुकदमा वक्त की अदालत में परसों से चल रहा है और वो मुकदमा मुझे ठकराल साब से चीतना है कोमाल कोमाल अरे रामू ये ब्रीफ के जरा कमरे में रख देना जी साब यह फाइल केशव दे गया है अच्छा रामू ये कोई मोटी फाइल दे गया केशव जी बस यह फाइल दे गया है बस यही कल जोहर साब ये केश की तारीक और यह है Mr. Lawyer अरून वर्मा आपको कोट, केस, कवा, सबूत, और मिलोट के अलवा भी कुछ याद रहता है। हाँ, यह याद रहता है कि मेरी एक छोटी बेहने कोमल बहुत अच्छी और प्यारी सी। बस जरा नराज जल्दी हो जाती है, तर मना तो मन भी जाती है। जो याद रखने के बात हैं, वो तर याद रहती है। ओ, तो इतनी अच्छी याद दाश के लिए आपको इना मिलना चाहिए। हाँ, यह लीजिए। यह क्या। शायद इसे देखकर आपको कुछ और भी याद आ जाए। अरिवा, मगर यह अचाना किसलिए है। कि कुछ जमाने पहले आप बकालत के अलावा और भी कुछ शौक रखते थे। और दूसरी बात यह कि आज आपका जनम दिन है। अरे, मैं तो भूली गया था। मगर मैं कैसे भूल सकती हूं भाया। मेरे भाया को हैपी बर्थड़े। बहुत अच्छा प्रेसेंट। भाया, यह तुफ़ा मैंने तुम्हें तुम्हें दुख्या दिलाने के लिए तो नहीं दिया था। नहीं कोमल, याद वो बातें दिलाए जाती हैं जो आदमें भूल गया। लेकिन यह वो दुख है, जो पल भर के लिए न कभी तुम भूली हो न मैं, याद है मुझे सब कुछ। बहुत अच्छी तरह याद है। अच्छी तरह मुझे सब करते हैं। अच्छी तरह मुझे सब करते हैं। इसा मत कहिए ठकराल साहब। आप इस शहर के सबसे बड़े वकील हैं। और अगर आप नहीं। शहर का सबसे बड़ा वकील होने की प्रॉब्लम्स भी तो होती हैं। डॉक्टर मातवर। मेरे पास इतना काम हैं, इतने केसिस हैं, कि कोई भी नए केस के लिए वक्त निकालना बहुत मुश्किल है। मेरी बीवी निर्दोश है ठकराल साहब। आप जितनी फीस चाहेंगे मैं देने के लिए तयार हूँ। डॉक्टर मातवर। मेरा एक ही जवाब है, आई एम सॉरी। श्रीकान, देखना द्याल साहब आए है क्या। अजिव आगे। संद्यार इंसाइड। ओके ठकराल साहब। दर्स ओके। सर्, वक्त तो निकाला भी जा सकता था। और वो मुमा की फीजबी देनों के तयार था फिर भी। तुमने ही समझोगे श्रीकान। उसकी बीवी, डॉक्टर आशा मातुर पर मरीज को दवा में जहर देने का इल्जाम है। सारे सबूत और सारे गवा उसके खिलाफ है। इस टोटली एफ लॉप केस। और मुझे ना तो केस हारने का शौक है, और ना ही केस हारने की आदत। क्या हुआ जिजा जी, आप वकिल ठकराल से मिलने गए थे। कीता, सब जानते हैं के आशा निर्दोश है। लेकिन केस इतना उल्जा हुआ कि कोई वकील इस केस को लेने के लिए तयार नहीं। God knows अब क्या होगा। I just don't understand। किसी ने मुझे एक वकील का नाम और पता दिया था। कह रहा था बहुत अच्छा वकील है। क्यों ना उससे मिला जाए। मेरे पास आने से आपको एक ही जवाब मिल सकता में उसकीता कि अरुन वर्मा छुटे केस नहीं लेता। मगर अरुन वर्मा साब, मेरी दीदी निर्दोश है। और मैं ये बात पूरे विश्वास के साथ कह सकती हूँ। मैं आपकी बात मानले तो मगर आप मेरी ये बात भी मानलीजिये, कि अदालत में ये थाबित नहीं किया जाता। ये केस जीतने की कोई तरकीब नहीं है। और जब जीतने की कोई तरकीब नहीं हो, तो सच्चाई की तरफदारी करने से क्या फाइदा? यही कहना चाहते हैं न आप मिस्कीता शिवास्ता आप मेरी बात को गलत समझ रही हैं मैं आपकी बात को समझ गई और आपको भी समझ गई मिस्टर अरुन वर्मा अगर कोई मासूम कोई बेकसूर सारी जिंदगी के लिए जेल चला जाता है तो जाए मगर आप आप अपने दामन पर एक मुखदमा हारने का दांग लगाने को तयार नहीं क्यूंकि अगर आपको दिल्चस्वी है तो सिर्फ अपनी जीत से अपने नाम से और अपनी काम्याबी से मिस्कीता शिवास्तव इस फाइल को देखकर कोई अंदा भी बता सकता है कि दॉक्तर आशा मातुरे कैसी पैमान और करप्ट दॉक्तर है जिसने अपने वरीज को जान बूच कर देर दिया है मगर आप शहर की सबसे उची मिल्टिंग पर खड़ी होकर चलनाने को तयार है या आपकी बहन मासूम है निर्दोश है हाँ हाँ वो निर्दोश है तरफ इसलिए कि आपकी बहन है कोई सबूत कोई गवा है आपके पास अगर है तो लाइए मैं सुनने को त्यार हूँ लाइए जिसके पास कोई सबूत या गवा ना हो क्या वो निर्दोश नहीं होता जिसके पास कोई सबूत या गवा ना हो क्या वो निर्दोश नहीं होता बहुत सुना था आपके बारे में, बहुत उमीदें लेकर आई थी, लेकिन जाते होए जूटें वो भी नहीं कह सकती कि आप से मिलकर कोई खोशी हुई, गुढ़ पाए, मिस्टर अरून वर्मा लुटर आशा मातुर, मेरा नाम अरून वर्मा है, मैं आपका वखीलू हुई, आपको, आपको मेरे हस्बन ने भेजा है, आपकी छोड़ी बैन मेरे पास आय थी, पिस्सेस मातुर, मैंने आपके सारी रिपोर्ट्स, सारे स्टेट्मेंट्स पड़े हैं, फिर भी, जो भी हु मैं एक बार आप से सुनना चाहता हूँ, यह उस दिन की बात है, जिस दिन डॉक्टर माथूर पूना गए थे, और मैं घर में बिलकुल अकेली थी हेलो, हेलो डॉक्टर आशा, बाड नुमर फाइफ के पिशन की तब बहुत खराब हो गई है, उसे नस्टूल फाइफ़ा नो दे दो, डॉक्टर आशा, नस्टूल फाइफंडर तो हमाई स्टॉक में है ही नहीं, अच्छे मेरे पास है, बैं भी लाती हूँ टेम्टरचर, बीपी, ओन फॉर्टी तो टू फॉर्टी लो दबाई पीड़े खब्राव मत, सब ठीक हो जाएगा हां, डॉक्टर का हां, अपनी केबिन में, अच्छा डॉक्टर, इनकी नापस बंद हो गई है, क्या? इकान भी जी, मैंने आपको जो कुछ बताया, हो सब सच है तबाब में जहर किसने मिलाया, यह सब कैसे हुआ, मुझे कुछ मालूम नहीं मुझे कुछ मालूम नहीं टॉटर मातुर, मैं इस वक्द सिरफ इतना वादा कर सकता हूँ कि मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा अच्छा, मैं फिर होँगा जागा साब, यह भी तो मुम्किन है के डॉक्टर आशा मातुर ने दामोदर को वही दावा पिलाई हो जो वह घर से ले गर आई थी नहीं छक्राल साहब ऐसा नहीं हो सकता, तामोदर ने आश्पिटल में वही जरीली दावा पिल जो टोनी नाशा मातुर के बैग में प्लांट की देखो टोनी बेटे, तुम्हारे डैडी डागा साहब और मैं बच्पन के दोस्त हैं इस वक्त तुम मुझे एक वकील मत समझो, बलके अपना अंकल समझ कर बताओ, कि वो दवा की शीशी की बदले तुमने जहर की शीशी क्यों और कैसे बदले अंकल, तामोदर हमारे लिए एक बहुत बड़ा खत्रा बन गया था, पुलीस उसके होश में आने का इंतदार कर रही थी, उस का मूब बन रखने के लिए मेरे पास सिर्फ एक ही तरीका रह गया था, उस रात में एक एलेक्टिशन के बेस में हस्पिल मौजूद था और वही दवा डटा आशा माथूर ने दामोदर को पिला दी अगर ये बात है तो तुम्हारा कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता, जाओ जाकर आराम से सोजाओ, आशा माथूर को दुनिया का कोई भी वकील नहीं बचा सकता, क्योंकि दवा में जहर है, इक से क्लीर अवीडेंस डॉक्टर माथूर, इस दवा में जो जहर था, क्या बता सकते हैं कि पोस्ट मॉटम के मुताबित, जितना जहर मरने वाले में पाया गया, उतना जहर पीने के बाद, किसी के बचने का क्या चांस हो सकता है? बहुत कम, बहुत कम, अल्मोस निल, हाँ एक बात है, अगर जहर को फून में शामिल होने से पहले स्टमक से निकाल दिया जाए, तो कुछ और ये जहर खून में कितने दिर में शामिल हो जाता है? दो मिनिट लग सकते हैं और कभी-कभी दो घंटे भी? एर आदमी के बचने का कोई चांस नहीं? नो, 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 नो चांस, नो चांस at all. सुना है ठकराल ने ये केस लेने से इंकार कर दिया, उसका कहना है कि कोई वकील ये केस जीत ही नहीं सकता? पाय जीते हूंगा. मेलाड, तमाम सुबूतों और सारी गवाहियों की रोशनी में ये बात साबित हो जाती है कि लेडी डॉक्टर आशा माथूर ने ही दामुदर प्रसाद का खून किये. और जहर की वो बोतल जो लेडी डॉक्टर आशा माथूर नामुदर प्रसाद के वास्ते लाई थी इस वक्त अदालत में मौजूद है. और साथ में सरकारी केमिकल रिपोर्ट भी जो ये बताती है कि इस बोतल में दवा नहीं पतनाक जहर है. वकील सफाई, मुल्जिमा डॉक्टर आशा माथूर की तरफ से आप अपने गवा और सफाई पेश कर सकते हैं. Yes, Your Honor. My Lord, ये सच है कि दामुदर प्रसाद पुलीस के लिए एक खास कावा बनने वाला था. और उसे हमेशा के लिए खामोश कर दिया गया. और ये भी सच है कि दामुदर आशा माथूर उस रात दावा लेकर हस्पिटल गई थी. और ये भी सच है कि इस दावा के पीने के एक मिनिट बाद दामुदर प्रसाद मर क्या. लेकिन इन दमाम बातों से ये थाबित नहीं होता कि दामुदर प्रसाद की मौत की जिमेदार डॉक्टर आशा माथूर है. प्रसिक्यूशन के लगाए हुए सारे इल्जाम सिर्फ इस बात पर हैं कि इस दॉक्टर माथूर ने उस मरने वाले को जो दबा दी वो जहर है. और भाई कहता हूँ ये जूट है. आई अबजेक्ट में लॉट. वकिन सफाई भूल रहें कि यहीं इसी टेबल पर इसी बोतल के साथ जो केमिकल रिपोर्ट मौजूद है, वह यह साविट करती है कि इस बोतल में सिर्फ जहर है और उसके सिवा कुछ नहीं. इस बोतल में जहर है? जी हाँ. इसकी केमिकल रिपोर्ट मैंने पढ़ी है, माय लॉड. जो कहती है, इसमें जहर. लेकिन जिंदगी और मौत के इस मुकदमे का फैसला करने से पहले, अब यह नहीं भूलना चाहिए, कि यह केमिकल रिपोर्ट कोई आसमान से उतरी किताब नहीं है, जिसे कोई गलती नहीं हो सकती. मैं इस केमिकल रिपोर्ट को जुटलाता हूँ. इस दवा की बोतल में एक बून भी जहर नहीं है. सिर्फ दवा है, जो किसी की जान नहीं ले सकती, किसी का खून नहीं कर सकती. कोई सुबूत तो होगा आपके पास, मिस्टर वर्मा. इस बात को साबित करने के लिए कि इस बोतल में जहर नहीं है. जिहां, सबूत और गवा तो नो मैं हूँ. सिर्फ मैं हूँ. का करें आप, मिस्टर अरून वर्मा, stop it! यह दवा है यह जहर? इस से बड़ा सबूत और मैं क्या दे सकते. थैंकियो, मिस्टर अरून. अदालत समझती है के यह बात पूरी तरह साबित नहीं होती के डाक्टर आशा माथूर ने दामोदर पर साथ का खुन किया है और प्रासीक्यूशन की पेश की हुई केमिकल रिपोर्ट के जूटे होने की गुंजैश है. इसलिए यह अदालत डाक्टर आशा माथूर को बाइज़त रहा करती है. क्या दोटे करते हैं अधे भाट्ति करती है म घृमन करती है इसलिए मैंन का थे कर दो दौट है तूम झाल है जुट मैं तूमाज़ और अज़ा दूमाज़ उखनारी झाल अब अरुन साब कैसे है ठीक है अभी तक तो बेहोशे लेकिन खत्रे से बाहर है जहर बहुत पहल गया था थोड़ी देर और हो जाती तो कुछ भी हो सकता था आशा मैं तो कहूँगा कि अरुन साहब ने तुम्हें बचाया और उन्हें भगवान ने लेकिन उन्होंने ऐसा क्यों किया सिर्फ एक केस जीतने के लिए नहीं उन्हें यकीन था कि आशा निर्दोश है और उन्हें कहा था कि निर्दोश को बचाने के रिए वो अपनी जान की बाजी लगा सकते यह कुछ यह कुछ अलगी आदमी है मैं कह रहा हूँ उसमें जहर था जहर था तो वो पी कैसे गया अरे जहर था या नहीं हम पर तो कोई मुस्यवद निया जागी ना नो नो प्राबलम आप पर कोई उंगली तक नहीं उठा सकता डागा सा अंकल अखबार वालों ने अरून औरूमा के बहुत आरिफ किये अखबार वालों का स्टेंडर्ड किरता जा रहा है अरे ऐसे केस तो मैंने चुटकी में हल किये हुए है और फिर इस केस में कोग खास ऐसी बात भी तो नहीं जो पेपर वाले इतना शोर मचाएं येस अलो छक्राल साब है होलन फ्लीज चक्राल ऑफिस तुभर लिए फोन है हलो सर वो विप्की साब 5,000 रुपय मांग रहा है दे दो मगध सर पीछले आपते तो थर ये ले गये ते ए आने कहा न, शर्मा जी के वो मेरा बेटा है जो मांगे दे दिया करो और बोहर मत किया करो सर शर्मा जी मेरे पास उसके लिए पैसा है वक्त नहीं सुना है विक्की आज कल कॉलिज में बड़े हंगा में कर रहा है? बेटा किसका है? oh God he's so good he is the best कैसे मुव करता है न? वाट? मेरी होने वाली बीवी या नौकरी? आरगेज नहीं. बीवी बनो तप न? अभी तो तुम्हें कॉलिज कंप्रीट करने में ही दो साल बाकी हैं. अच्छा बाबा, कर ले ना नौकरी. मगर मैं तो तुम्हें अपनी बीवी मान चुका हूँ. कानूनी या गयर कानूनी? यू कै? ए यू, क्या हो रहा है? यह क्या बत्तमीजी लगा रखी है? आए प्रोफेसर. क्लास्रूम में एक मंदिर है, बदमाशों का अड़्डा नहीं. तुम्हारी शिकायत अभी प्रेस्पंसर करता हूँ. विकी से दुश्मनी शरीफ आदमी नहीं क्या करते प्रोफेसर क्यूंके विकी जीडी ठक्राल का बेटा है. और जीडी ठक्राल को तारा शहर जानता है. सर, ये निउस्पेपर देखा आपने? बड़ी हेड्लाइन में नाम छपाया आपका. ठक्राल साथ तो कहते थे कि ये केस कोई जीथ ही ने सकता. अब बात करने चाहिए उन से. वो दिन भी आएगा, मनसुक भाई. वो दिन भी आएगा जब मैं ठक्राल साथ से बात करूंगा. सिर्व वो डॉक्टर माथूर का फोन आथा आपके लिए. घर पे बलाना चाहते हैं आपको. और वो गीता जी ने भी फोन किया था. ओके. मेम साब, नीचे कोई अरुन साहब करके आया है. क्या? उन्हें नीचे बेठा ओ. मैं अभी आती हूँ. साब, मेम साब अभी तयार होके आता है. आप बैठिये. क्या आता है. क्या आता है. मैं जो. मैं खूआ. मैं जो. हुआ है कर दो कर दो कि अ अधा वाट इस देस खुजर, आवाज के बीना साज कुछ अधूरा सा लगता है देखें सर यह तालिया साज के लिए थी और अब तालिया आवाज के लिए होगी जित जाएंगे हम, जित जाएंगे हम, तू अगें सके है जित जाएंगे हम, तू अगें सके है जित जाएंगे हम, जित जाएंगे हम, तू अगें सके है जित जाएंगे हम, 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 जित जाएंगे हम झाल झाल आप इस तरह गुमसुम अकेले खड़े हैं और आपके हाथ में गिलाज भी नहीं इस देश वेड़ाप विस्की आप शुरू से हमारे साथ ज्यात्ती करते हैं क्यों आशा आपने हमें इतनी बड़ी मुसीबत से बचाया और आप अपनी फीस के बारे में बात भी नहीं करना चाहते हैं मातुर साथ आप मुझे इस केस की फीस देना चाहते हैं अरे फीस आपके लिए अगर हमारा सब कुछ बिक भी जाए तो हमें कोई प्रवाद नहीं भगवान ना करें आप पर ऐसा वकता है वो बदनसीब और होते हैं जिनका सब कुछ बिक जाता है मातुर साथ लेकिन हम अपने आपको खुश नसीब समझेंगे आप कहीं आपको चाहिए क्या कारी बंगला ब्लैंक चेक वाट एवर यूवाट मातुर साब आप मुझे यह प्यानो दे दीजे प्लीज यह मामुली नहीं है ऐसी क्या खास बात है इसमें यह वो साथ है जिसके सीने में सुरों के साथ साथ कई कीट पी चुपे है आप मुझे यह प्यानो देंगे ना वाट इस बेस आपके घर पहुँचने से पहले यह प्यानो आपके घर पहुँच जाएगा लेकन याद रखिये यह आपके फीस नहीं यह हमारी तरह से एक छोड़ासा तोफ़ा Thank you sir, thank you Hello Hello बोलो गीता आपको कैसे मालूम हुआ कि मैं जिस तरह लोग एक दूसरी की आवाज सुनते ही पहचान लेते अगर धियान दिया जाए तो किसी की खामोशी सुनी और पहचानी जा सकती एक बात पूछू तुमसे आप पूछो तुम बहुत अजीब इनसान हो मैं ये तो नहीं जानती कि तुम जैसे हो वैसे क्यूं हो लेकिन जानना ज़रूर जाओंगे मेरे बारे में जानने के काबल कोई बात ही नहीं है है या नहीं है ये फैसला अगर मैं करूँ तो आपको इतराज होगा वकिर साब अरे अरे चलो ठीक है सारे फैसले तुम्हारे हाथ तो फिर मेरा पहला फैसला अगले संदे हमारा ग्रूप मनोरी बीच जा रहा है और आप आएंगे जरूर आएंगे और मैं आपका इंतजार करूंगी अरे गीता कर दो कर दो कर दो कर दो लाओ चरफ लाओ लाओ ट कर दो लगा वाँ लौजब हाँ हुआ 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 है ये मासा देता है आवादे आजाते है मेरे अगों के खयादों के शेहना दे हुआ हुआ है आवादे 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 용raft मुवरी दीन आप इतर भामागा टुट गुटी नी बीप वार, शी य'किविया किव वार, शी नी वार, शी य'किविया मेरे दिन के तारों को तारों का उचे दिया तेरी क्या मर्जी है तेरी क्या इरा दिन है मेरे हादों के हयालों के शेहला दे झारों के चेपन switched वे गारों के प्सक्ताम शेफाद्र मेरे वे मरju ए多 लालालालाला... लालाला... दिल को मिया, मिया, अब जानने... दिल को दो, जी आ, अब जानने... मेरे तबर जादू हिम्तहा ना ने शेशे की गुडिया को पसर से कतरा दे मेरे खागो के हयालो के शेहदादे ये मासर देखा है कर देखा हिम आप gü कर देखा हिम्ता Deaf कर देखा हिम्तादी श्युश्य कर देखा हिम्तेर इम्ते ही कर दो में हैं है कर दो ए दो में है कर दो सब दो एंस आपन आप है का ओधन में है का ऑडन में है अने बी जे ब dual our कि में। नहीं कुछ भी नहीं कुछ भी तो नहीं कुछ गही Siadin जी नहीं, वैसे ही, आप आ गए। मैं आ गया। आप ठीक तो है। मैं? मैं, मैं बिल्कुल ठीक हो। क्यों? नहीं, आप बिल्कुल ठीक नहीं है। चलिए अंदर रेस्ट में बढ़ते हैं। फिर तो खतम हो गई यार। अबे मरता क्यों है। अभी पिलाते हैं, चलिए चलिए। हाँ तो आपने बताया नहीं, वहाँ बैठे-बैठे क्या सोच रही थी? कहा ना, कुछ नहीं सोच रही थी। तर असल मुझे ड्रीम्स देखने की आदत है। आई वी, हाँ दूने, इस। वाँ, हाँ तो यह फ्रीम्स देखने का आदत तुम अकल सोच रही है। जिसा आप लोग क्यों मरते है। अच्छली तब हम लोग लंदन चले गए थे। और कॉलेज तक मैं वहीं पड़ी। दर असल मुझे मुझे मुजिक एंड डान्स का बहुत शौक है। किस किसम के शोकर देखे। हर किसम के। सच पूछो तो हिंदुस्तानी संगीद और रिट्य में जो रास है न, वो किसी में भी नहीं। और हिंदुस्तानी सभ्यता की तो चमखिया लग। किदा जानती है इस फूल को क्या गयता है। किदा मैं सोच रहा था कि एक तुम हो, जो सारी जिनकी इस मुल्क से बाहर रहीं और फिर भी अपने मुल्क की तमीज और तैजीब की इज़त करती हो। और एक ये हैं, जो शायद सारी जिनकी यहीं रहें। मगर फिर भी आपने आपको अंग्रेश समझते हैं, अंग्रेश की छटी आउलाद समझते हैं। असल में कलती ही इनके माबाप की होती है। अगर ऐसे बच्चों की बच्चपन से फिटाई की होती है, तो ये कभीरें फिगड़ते हैं। बट्टे है चंग्रबन। हाई कॉमाल। हाई। हाई चीना। तुमारे भाई आरून वर्मा का आज पी रखवार में फोटोचपा है। क्या आरून वर्मा तुमारा सगाव आई है। हाँ लखी हुआ। विकी तुमारा फोन। हलो। यहलो विकी, मैं हिंदूू बोलो हिंदूू। मैंने कितनी दफ़ा तुम्हें फोन किया, घर पर भी नहीं, बेदी था मैं सारा ऐसा करते हैं, संड़े को मिलते हैं मुझे तुमसे बहुत सी बाते करनी है कमोन या, बोर मत करो, प्लीज विकी, प्लीज विकी, तुम कैसे भी करके बाते हैं? हलो कि तुमसे हो? विकी, तुमसे तुमसे आगे हैं हलो, आई हुटे हलो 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 क्या मैं एक फूल की तरह खुबसूरत लड़की को एक लड़की की तरह खुबसूरत फूल दे सकता हूँ थैंक्यू कोमल तुम शायद मुझे नहीं जानती लेकि भाइवा, इस तारीफ का जवाब मैं एक और फूल से दूट तो लेली थैंक्यू कोमल अच्छा डांस तो कोई भी कर लेता है, मगर उसे एक अच्छे पार्टनर की जरूरत होती है मुझे एक दांस पार्टनर की तलाश थी जो graceful हो, अच्छी दांसर हो, उपसूरत हो और वो, तुम है ये फूल हमारी पार्टनर्शिक की नहीं लेली जी थैंक्यू, लेकिन मैं इतना अच्छा डांस कहां करती हूँ जितना आप आप तो अरिश ठीक जाओगी, मैं सिखा दूगा, no problem हम लोग रोज 6th period के बाद assembly hall में रहसल करते हैं कल से तुम वहां आ रही हो, okay ये फूल हमारी appointment के लिए और ये फूल उस दिन के लिए जब हमारी ये partnership केहरी दोस्ती में बदल जाएगी पार्टनर मान गये गुरू ये लड़की तो अपने चक्कर में आ जाएगी और फिर मैं मिस्टर अरून बर्मा को बताऊँगा कि मेरी इंसल्ट करने का मतलब क्या होता है अरो भाई अरून अलो गेरवाल साब हमें तुमसे बहुत शिकायत है मुझसे? कहिए आओ हमारे जस्टिस रिपार्टमेंट ने कई बार ये कोशिश की कि कभी कबार कोई मुकदमा तो तुम सरकार की तरफ से लड़ो मगर एक तुम हो कि तुम्हें सरकारी वकील बनने के लिए फुर्सती नहीं मिलती तुमसे बहस में तो कोई जीत सकता नहीं चलिए साहब अरे अरे तरह हमारे साथ भी तो बैठो आओ अरे ठकराल इस नहुजवान से तो मिले हो तुम ये तुम्हारी मैदान का के लड़ी है अरुन वर्मा अरुन वर्मा हलो नाम तो सुना हुआ है रगता है कि आपको कहीं देखा भी है जिस वकील को आपने डॉक्टर आशा मात्र का मुकदमा दरते देखा था वो मैं था ओ आई सी काफी इंट्रेस्टिंग केस था दरसल बात ये है कि इतने लोगों से मिलना जुलना रहता है कि सारे चेहरे याद रखना भी मुश्किल हो जाता है कोई बात नहीं आपने को चाल चली ही नहीं क्या चाल चलाओं ठकराल साहब लगता है दूसरी बाजी भी आप ही जीज़गे माफ किजे खाना साहब ठकराल साहब की पोजिशन मजबूत जरूर है लेकिन ऐसा नहीं कि उन्हें हराया नहीं जा सकता ये बात है लीजे मैं हट जाता हूँ आप ही आजएए इजाज़त है जरूर लीजे तो वकीलों के दिमाग तकरा रहे हैं देखें इस खेल में कौन क्या चाल चलता है अरे नहीं गरेवाल साहब ये खेल बराबर का नहीं मिस्टर अरुन वर्मा तो अभी अभी आए हैं और बाजी तो पहले से ही मेरे कबजे में है इन विचारों के पास चाल चलने की जगाई कहां है ठाराल साहब जब खिलाड़ी बहुत अच्छी पोजिशन में होता है तो उसे अपने आप पर इतना यकीन हो जाता है कि वो देख नहीं पाता कि कहीं किसी दूसरे कोने में उसने एक खाना खाली शोड़ दिया है और वही हुमार खाता है हम् वही वाह, हाह, बहुत अच्छी चाल चली मगर जो खिराड़ी अच्छी पोजिशन में हो वो किसी एक खाने की हिफाज़त तो किसी वक्त भी कर सकता है अरुन परमासाब ज़रूर कर सकता है तकि उस खाने को बचाने के लिए उसे अपने थोड़ी सी ताकत दूसरी तरफ लानी पड़ती है और इसी बज़े से वो थोड़ा सा कमजोर पड़ जाता है और वो जब कमजोर हो जाता है तो उसे हराया जा सकता है देखिए इस वजीर को बचाने के लिए आपने अपना बाशा खुला छोड़ दिया ये चेक एंड मेट ठगराल साब ये बाजी तो आप हार गए कोई बात नहीं ये कोई आखरी बाजी थोड़े ही है हाँ ये तो है ठगराल साब अब ज्यादा यकीन और लापरवाई से काम मत लीजे हो गुद्बाई फ्रेंड्स आज के बीच में चौबीस घंटे होते हैं और आदमी चाहे तो एक बात को चौबीस बार भी भूल सकता है भी छे तो बजगे छे अभी बज़े नहीं और मैं आ गया सॉरी डॉक्टर मातुर सॉरी लेडीज बस आप लोग बैठिये मैं दो मिनट में त्यार हो क्या था अरू जरा सुनो छी ये तस्वीर किनकी है क्यों? मैंने इने कहीं देखा है आपने इने देखा है? कहां देखा है? मैं मैं कहीं इन से मिला हूँ क्या गयर है आप? हाँ, हाँ, बिलकुल यही शकल थी हाँ, आशा पिछले साल जब डॉक्टर बेनर जी की जगह पे मैं हाना मेंटल असालम में था एक महिने के लिए वहीं मैंने इने देखा था 15 साल से वहाँ है कौन है, कहां से आई है, कुछ नहीं बताती बार बार कुछ बे तुकी, बे जोड़ सी बातें करती रहती है कि कोई मुकदमा चल रहा है यार आयसा हुआ था एस 儿 हुआ था.. एक साली था enough मातूर और क्या कहती ही वह और बार बार दो बच्चों के नाम दोरा के Jackie रहती है वह बिंकी और अनू आ था दॉना हमान चलो में वा वह अनू और यह पिंकी अ को वह कराद वो जो पंद्रा बरस से उस पागल खाने में वो हमारी मां है, वो हमारी मां है, डॉक्टी साब, मुझे उसका पता चाहिए, कहा है वो जगा, मैं अभी मिलना चाहता हूं, डॉक्टी साब, अभी आप लोग यहीं बैठिये, वो बस आती ही होगी, लेकिन एक बात का ध्यान रहे, आप सब लोग उसे एक साथ नहीं, बलके बारी-बारी मिलेंगे समझ गए न, अरुन, खैल रखना कि उनकी याद और उनकी सोच, फंदरा साल पहले जहां रुख गए थी, आज भी वो आज भी यही समझती हैं कि उनका पती जेल में है, कि मुकदमा चल रहा है, और उनके दो छोटे-छोटे बच्चे, पिंकी और अनू, आज भी घर में अ अने, में लेंगे, तेकिन, आनी केंगे होने आपी मिलने आये हैं मुझसे जी हाँ गुपता जी ने भेजा है आपको जी, उन्होंने भेजा मुझको उन्होंने कहा था कि मैं आपसे पूछ लूँ कि आपको यहाँ कोई तकलीफ तो नहीं है ये लोग आपका ख्याल रखते हैं हाँ हाँ, यहाँ सब लोग बहुत अच्छे हैं मैं तो ठीक हूँ, लेकिन बच्चे घर में अखेले होंगे, यही परेशानी रहती है कई बार सोचा कि घर चली जाओं लेकिन हमारे वो बड़े डॉक्टर साहब है न, बहुत भले आदमी है बहुत अच्छे आदमी है, वो कहते हैं कुछ दिन इधर ही रुक जाओ कभी भी केस की तारिक बढ़ सकती है केस इसी शहर में आ गया है न, तो मैंने सोचा चलो कुछ दिन यहीं रुक जाती हूँ उफ, इस मुकदमे ने तो हमारे पूरे घर की जिन्दगी मगर मैं दो एक दिन में चली जाओंगी हमारे डॉक्टर साब हमेशा कहते हैं बस, दो एक दिन, दो एक दिन क्या बताऊं वकिल सहाब आधा दिन यहां मुकदमे में लगा रहता है और आधा दिन बच्चों के लिए कुड़ता रहता है अरे, अरे, बेचारी कौन है यह? क्या हो गया है तुम्हे? Hold yourself गीता, लीज इस भालने चलो चलो आस्पिटल है ना, किसी को देखने आई होगी आप गुपता जी के साथ वकिल है? जी, जहाँ मैं तो पहली आपका काला कुट देखकर समझ गई थी कि आप वकिल है आप क्या समझते हैं सच बताए यह छूट जाएंगे न? आप आप इस तरह इस तरह क्यों देख रहे है मेरी तरफ क्या? क्या आपको लगता है कि ने, वो? कुछ नहीं होगा उने कुछ नहीं होगा आपके पती को वो निर्दोश है और निर्दोश को कौन साथ दे सकता है? आपको आपको मैं तो समझ रही थी कि आप कहेंगी कि वो अच्छा मैं चलू मैं चलू मा मा अरुन यह यह मेरी मा है गीता मेरी मा पंद्रा बुरस से इस पागल खाने में मेरी मा पंद्रा बरस तक मैं यह भी नहीं जानता था कि यह जिन्दा है या मर गई और आज वर आज उसे पाया तो इस चाल में क्या कहूं वो जिन्दा है या मर ड़ी घर्वाइ से कि वोडा हुँ मैं इंदुस्तान के सबसे बड़े वकील ठक्राल दी क्रेट से बात करना चाहता हूं मैं कौन हो उसकी फिगर मत करो यह बता हूँ वो कहा है जी वो साइन क्रप की मीटिंग में गए है मिस्टर प्रेजिजन्ट लेडी जन्टलमेंट यहां के कुछ कारे करताओं ने मुझे यह हुक्म दिया कि आज मैं वकील होने के नाते अपनी राए पेश करूं के कानून में कैपिटल पनिश्मेंट यानि के सजाय मौत होनी चाहिए के नहीं कुछ जजबाती लोग कहते हैं कि सजाय मौत खत्म हो जानी चाहिए लेकिन जजबात हमेशा सच्चाई से दूर होते हैं ऐसा मेरा विश्वास रहा है मैं हमेशा सजाय मौत का जबर्दस्त तरफदार रहा हूँ और इस बात को साबित करने के लिए मैं आपके सामने 75 सबूत पेश कर सकता हूँ क्योंके मैंने अपनी वकालत के इस लंबे केरियर में आज तक 75 लोगों को फासी की सजा दिलवाई है मैं आप से इस शेर के इजददार लोगो ठकराल साब ने अपने बहुत से बड़े कारनामों को बहुत छोटा कर गया बताया और यही है इनका बड़ापन कौन कहता है के ठकराल साब ने सिर्फ 75 लोगों को फासी दिलवाई है गलत बिलकुल गलत उनकी गिंती 75 से बहुत ज्यादा है इसलिए कि हर एक आदमी के साथ कई लोग होते हैं फासी के तक्ते पर कोई अकेला नहीं होता फासी के तक्ते पर उसके साथ उस फंदे पर दम तोड़ता है उसकी बीवी का सुहाग उसके बच्चों का भविश उसके घर में बसने वाली है के खुशी उसके आंगर में उतरने वाली है के किरण सबको एक साथ फासी हो जाती है थक्राल साब ने पच्चतर आदमियों को नहीं पच्चतर परिवारों को फासी दिलवाई और यही है इनका भ़ापन यही है चैर के इजदार लोगो थक्राल साब बहुत बड़े दिल के आदमी है इन्होंने मुझरिम और निर्दोश को हमेशा एक आख से देखा है कभी किसी में फर्क नहीं किया और जो गर्दन हाथ में आई उसे फासी का फंडा पिनाए बिना वापस देंगे जा और देख लीजी देख लीजी पच्चतर लाशों बेखा हुआ यह ठक्राल कितना उचा दिखाई दे रहा है मगर मिले यह एक बात यादत ना थक्राल एक बात पेगुनाओ का खूल पलटकर अपने कातल के दामन पराता है और वो खूल तुमसे तुमारे जुमों का हिसाब लेगा तरोल और वो इसाब भाई तुमसे नूँगा जलो अब तुम्हेरे तुम्हारे जुमारे कोई नी कोटा बता कोई ने रामू आया बिटिया जल्दी आओ रामू इन तोक्यों पर गलफ चड़ा के उपर वाली कमरे में रख देना अच्छा बिटिया और सुनो तरहने पानी का जग भी रख देना अच्छा अलो येस कौन सब बोल रहे हैं? अच्छा तो हमारी आवाज भी नहीं पहचानी अभी तक है? ओ, विक्की येस, यॉर हाइनिस क्या तुम कॉलिज नहीं है और रहसल पे भी नहीं है डांस के? आम रिली सॉरी विक्की लेकिन कैन मैं आजकर जरा परेशानी में हूँ परेशान तो हम भी बहुत हैं, कुमल लेकिन तुम्हें हमारा ख्याल ही नहीं मुझे तुम्हें बहुत ख्याल है अच्छा विक्की, मैं तुम्हें बाब में फोन करती हूँ, ओके, बाई आये आपका घर तो बहुत अच्छा है इसे आप अपना ही घर समझेए, चलिए हमारा घर हमारा घर ऐसा कहां हमारा तो बहुत छोटा सा घर है वकील सहाब आप मुझे मेरे घर पहुँचा देंगे ना जहां मैंने आपसे कहा ना मैं पहुँचा दूँगा हाँ, मेरा जाना बहुत ज़रूरी है कभी आप हमारे घर आएंगे तो देखेंगे दो छोटी-छोटी बच्चे हैं अरुन और कोमल इतनी सी उमर के बच्चे मा के बिना नहीं रह सकते वकील सहाब किसी भी उमर के बच्चे अपनी मा के बिना नहीं रह सकते चलिए हाँ, ये बात भी ठीक है ये रिश्टा ही ऐसा है पर मैं यही सोचती रहती हूँ कौन बच्चों को सुबह सुबह नाश्टा देता होगा कौन उन्हें स्कूल जाने के लिए तयार करता होगा खेलकूद में बच्चे खाना पीना ही भूल जाते हैं पता नहीं ठीक से खाना खाते हैं या नहीं ये मेरी छूटी बेन कौमल नमस्ते अरे, मेरी बेटी का नाम भी कौमल है उसी की बात कर रही थी बड़ी जिद्धी है और उन फिर भी समझदार है लेकिन आपकी कौमल तो बहुत से आनी लगती है कौमल, इन्हें उपर ले जाओ चलिए, हाँ, चलो अरे हाँ, वकिल सहब, आप मेरा एक काम कर देंगे जी आते वाक्त बड़ी डॉक्टर सहब ने मेरे जमा की हुया पैसे मुझे दिये थे आप ये किसी तरह मेरे बच्चों तक पहुचा दीजे उन्हें शाद जरूरत होगी और हाँ, उन्हें कहती जे माँ दो एक दिन में वापस आएगी ज़रूर आएगी कह दीजे, हाँ अरो किता सुनी तुमने मा की बाते देखे तुमने मा के सपने उनकी उमीदे आज तक मांग में सिंदूर लगाए जिन्दा जब के मेरा निर्दोश पाप फांसी के तक्ते पर खतम हो गया उस ठक्राल की वज़ए से आज तक हम मुसीबते छेल रहे हैं ठक्राल उस फंक्षन में अरुन वर्मा ने आपके साथ बहुत बत्तमीजी की आपका सिर्फे किशारा चाहिए अरुन वर्मा की लाश का पता नहीं चाहिए अंकल आप तो अरुन वर्मा को नहीं बैटे वकीलों की जंग अदालत में होती है एक बार अरुन का केस मेरे सामने फसने दो फिर मैं उसे मज़ा चखाता हूँ उसका इंजाम भी हो जाएगा वो कैसे मैंने एक बहुत बड़ा प्लॉट खरीदा है जिस पर बर्सों से गरीबों ने बस्ती बसा ही हुई उस प्लॉट को खाली करवना है वो हो जाएगा लेकिन इसका अरुन वर्मा के साथ क्या तालुग है अरुन वर्मा उस बस्ती वालों का वकील है ओ, I see तो समझ लीजिए जागा साथ आपका काम हो गया पुलिस आई है पुलिस आई है यह पुलिस आई है आई है वो इससे पहले के मेरे आदमी यह मकान और जोपड़े तोड़ना शुरू करें अगर आप कोर्ट की तरफ से दिए गई यह जमीन खाली करवाने के ओर्डरस देखना चाहें तो देख सकते है मिस्टर अरुन वर्मा आपने अपनी पहली मुलाकात में मुझसे बहुत अच्छी बात कहीं जब खिलाडी बहुत अच्छी पोजीशन में होता है तो वो देख नहीं पाता कि उसने कहीं किसी दूसरी जगा एक खाना खाली छोड़ दिया मुआफ करना भाईयो अगर आपके ये बुद्धिमान वकील साब चाहते तो मेरे और्डर को रुकवाने के लिए कोड़ से एक दूसरा ओडर ले सकते थे लेकिन अब तो बहुत देर हो गई है क्योंके कोड़ तीन दिन के लिए बंध है तोरी मिस्टर अरुन वर्मा इस बार कर आपने खाना कि चोड़着 लिए बाथ ओने को धाने के नहीं किर नहीं हमें फकलाल साइब इस करीब खाने की यह करीब के खाने में पायॉम्हाँ मत रखो थक्रान क्योंकि जब गरीब का दिल रोड़ता है तो अपने होश्को बैटता आप तो फिर तुम्हारे जैसे पच मंगल, अरिये मुन्नु, मंगल का बेटा, मुन्नु, मुन्नु बेठे, ये ठकराल अंकल हैं, बहुत बड़े वकील हैं, ये तुम लोगों के छोपड़े तोड़ने आएं, देखो बेटे, इसका जवाब तुम ही दे सकते हो, ये चो कोट के पेपर्स हैं ने तुमारे हाथ मे जाओ और इन्हें जाकर दिखा दो, जा बड़े शावाश चक्राल साथ, क्या है इस ओर्डर में? जी हाँ, ये कोट के ओर्डर्स मैंने कल शाम को ये ले लिया थे मैंने अपनी पहली मुलाकात में एक बात और भी कही थे कि आएंदाज ज्यादा यकीन और लापरवाई से काम मत लीजेगा और ये वादा भूल गए चाहिए धगराल साथ, आपकी कारें आपका इंतजार कर रही है जागा साथ, चलिए मगर कोट दे सो हमें और दिया था जागा साथ, ये कानूनी बाते हैं, बाद मैं समझाओगा आपको अभी कुछ नहीं हो सकता, चलिए चलिए ना आओ विकी आओ, वेलकम डारिंग, उस हराम जादे दो टके के वकील ने भरी बस्ती में मेरे डैडी की इंसर्ट कर दी और तुम दोस्तों खड़े मू ताक्ते रहे गया, अरगेस नहीं, हमें तो तुम्हाई डडी ने रोक लिया था विकी परना विकी के दुश्मन अकसर घरों में नहीं, अस्पतालों में पड़े मिलते हैं और इस बार मिस्टा अरुन वर्मा साहब का भी अस्पताल पहुंचना बहुत सरूरी है हाँ गीता अरुन बोल रहा हूँ कहां से बोल रहे हो? वो बरिवले टेलफोन बूट से है, मातुर साब का है? वो बातरूम में है उनसे के न थोड़ी देर घर पर आ जाएं मा को समझाना थें कि वो अरुन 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 वर्मा बहुत को में पढ़ी है, मिस्टा अरुन वर्मा बेचान सकते हो कौन आदमी है यह? बता लो पुरी स्टेसन जाकर यह कौन है हम देख रहा हो ना? अरूट! हाकाल से दुश्मनी का यही जवाब है! नंगाल बसाने का दोबरा! अरूट! ये कंशी हावास है, अरूट? ये क्या होरा है? अरूट! जार को आर लुखना जयानी टूट! आर लुखना भीज़। ये जी मढवादी, चियाशी बीस ज़डी आयीए, तेरा बिकियतो क्या होरा है? कर दो कर दो कर दो not कर दा डर सबस्ताली को इस पतर गिसा transforming जोक्टर साब, मैं भाईया के पास ही रहूंगी वाट इस दिस कोमल देखो, बच्चों की तरह जिद नहीं करते तुम्हारे यहां रहने की कोई जुरूत नहीं एस्क्यूस मी येस छक्राल साब ने ये फूल भजे है थैंक यू जो तुमने किया वो तुम्हे नहीं करना चाहिए था तुम्हे समझाने का यही एक तरीका था करेक्स पाग्ने का तरीका थाराइएएएएए रच्साने कुम्हेएएएएएόडवाप टुम्हें का यहाइएएएएएएएएएए SCREW minim, पाग्ने का यह Rबहो है 17 पտूर कि दूर में जूर रह लाज लूर झाल कर दिए, पोड़े जहाँ जोखा है... की घच को टो है? झाल कर दए, जहाँ झाल कर दो के मैं कि अईसस्यम क के साण 一ो, जहाँ जहाँ झाल के टूबे जहाँ मुझे तुमारी मौत नहीं, जिन्दगी चाहिए ठकराल, ताके मैं तुमारे हर किये का जवाब दे सकूँ, और मेरा हर जवाब तुमारे सवाल के मुताबिक होगा, गुट नाइट, तुरे डैरी को देखा तो नहीं, नहीं, यार मलूर में कहा हूँ, शकेर तर्वाजा खुलो, कहा है डैरी, शकेर, आपके आलाद सुनाई देभी, अगर आप दिखाई नहीं देरे, अरे उल्लू के पछे मैं यहाँ हूँ, अंके आप भाए कहा, अरे हराम दयदे मैं अंदर हूँ, अंदर कहाँ डैरी, अरे इस तपड के अंदर, कब, डैरी, अंके आप रुक्या मैं चावी लेकर आता हूँ, अरे इस पुस्ते के बच्चो जब तक तक तुम चावी लेकिया होगे, मेरी अंदर जान निकल जाए, तोड़, अंबा, जारी, बस्टे, तोड़, विखी, विखी, क्या होगी है तुम्हें, अपने प्यार का इंतिहान ल प्लाई, विखी, विखी, वा इंतिहांन लॅठ तोड़, विखी, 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 विखी ौ're वह जाता हूं तो मुस्से प्रिखार इख तो वालकुम अगर्ण्स Do the show that never ends, I've taken the chance to make you dance, you will move your feet and groove through the feet. So then, which beat would you like? Dostum, konsa dance for some karengi yao! Rumba? No! No! Samba? No! No! Rumba? No! Samba! No! Tequila? No! Tango! Charleston? No! Polka? No! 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 Look at gaho! One! One! Two! One! Two! Three! Four! One! Two! Three! Four! Five! Six! Seven! Eight! Rock and roll! Hey, ball baby ball! Rock and roll! Ball ball ball! Rock and roll! Hey, ball baby ball! Rock and roll! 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 हुआ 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 हु इवाना, मसराना बीबाना, मस्ताना, परवाना, नगराना, तेरा ये दिल हो गया जोड़ी से चुखे से जुखे से जुखे से जुखे जुखे इस धिनिया ते मुश्के हो गया हम दो प्रेमी हम दो पंची चल हम पुड़ जाए मन गोल बोल देवी बोल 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 मेरे संग दोल अरे दुनिया है गोल कि बोलाँ कि बोलाँ करेंग जाए गोल कि इस फिस गुड़ चैर प्राश था हा जामां इचित कि इस लेसंग तू कजसा गड़ दिशा ठिशार चटो लुटर में यह करता है मेरे कदम, ए मौट में हम मेरे कदम, तोले दनम, तेरी कसम, मेरी बहे था मले थूर कोई, खाव कोई, फूर कोई, खाव कोई, खाव कोई, चीस कोई, तोपा कोई करें देलिए पुंँजना ले अरी जिजो का है मौल क्यार महबब अन्मौल भी भॉल गोल बयुद उन्मौल दूनिया है गोल बोल बेबी बोल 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 बेबी बोल जरा मेरे संद दोल देख दुनिया है गोल दिल में बज जाने दे मुझको दिल के सब दर्पा देखो । । कנरे संच जी खवसे भ santé न तूज, हे बन्या है बन्या है जोफे जूसे बन्या है खषिएएए, होजया झी बतनीं लीखो GPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJPJP señas mोग legitimate Beef Programms real. ये ज τις कमो Walmart & Docio History Re advised, in any on on people's day has lest to fame । हुआ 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 हु ये नेरे चुर। आपनारिक अरे रामू। हाजी का है? यह ऊपर वाला कमरा में है का कोमल भी नदर ने आ रिए वो का है? यह उनका भी पोन आता कि वो देएरी से आंगी अब बस, I'm tired, Vicky All right ओम अब तुम से मिलने से पहले तो मुझे पता ही ने था के true love क्या होता है मुझे कभी कोई लड़की अच्छी ही नहीं लगी Really? मगर तुम्हारे मिलने के बाद तो सच? You know Hi, Vicky तुम? तुम इस टेबल पर बैठी कैसे? मैं इस टेबल पर यहाँ इसलिए बैठी हूँ ताकि तुम किसी और मासूम की जिन्दगी बरबाद न कर सको क्यादा पाइसे? वेदा, बारे जगो बलाओ कोमर, ये मेरी जिन्दगी तो बरबाद कर चुका है अब ये तुम्हारी जिन्दगी बरबाद न करते मैं तुम्हे इसके वो लव लेटर्स दिखाऊँगी जो इस धोके बाद ने मुझे लिखे थे कोमर, तुम पढ़ोगी तो तुम ने अगर कोमर को भड़कानी की कोशिश कीना तो मैं तुम्हे जान से माड़ा लूँँग, समझी? वेदा हुजी कोल, वो कोमर, तुनो तो मुझे नहीं बनना है पागल तुम मुझे पागल करके जा रही हूँ, हाँ? वेखिए समझ गया तुम्हे विश्वास दिलाने के लिए अब मेरे पास एक ही रास्ता है कोमर तुम्हे मेरे ड़ड़ी से मिलना होगा अभी इसी वाँ तुम अरुन वर्मा की बहन हो जी हाँ तुम दोनो शादी करना चाहते हो हाँ राद बस आपका आशिर्वाद चाहिए कोमर, माँ चोड़ा रिके गॉड प्लस यो गुड, गुड, वर्य गुड अरुन वर्मा अकेले खेलने हैं आप? अच्छा है, अच्छा है अकेले खेलने में कम से कम हारने का डर तु नहीं होता मुझे तो कभी भी हारने का डरने यह ठगरा जाब सही फर्मा रहे हैं आप क्योंके अब आप उच्छी हरकतों पर उतर आए मतलब आप जानते हैं कि मेरा एक ही बेटा है और मुझे नीचा दिखाने के लिए उसे अपने जाल में फांसने की कोशिश करना और वो भी अपनी बेहन के जरीए ठगार मैंने दुश्मनों की घटिया से घटिया हरकते देखी हैं मगर इतनी गिरी हुई नहीं फैर अब ये खेल तुमारे हाथ में है अब ये खेल तुमारे हाथ में है अब बॉल इस इन योर और अब बॉल भाईया, तच्चाई से मूँ फिरने न बेवकुफी है और सच्चाई यही है कि मैं विकी से प्यार करते हूं कॉमल वह एक नंबर का बदमाश है कॉंडा है, कमीना है भाईया विकी को गाली देने का मतलब मुझे गाली देना है कॉमल अरुन, यह क्या हो गया है तुम्हे पूछो इससे क्या हुआ है, पूछो तुमने अगर कॉमल को मिलने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जिन्दा दफन करतूंगा और जिस दिन मैंने यह फैसला क्या उसन तुम्हा बाप भी तुम्हें बचाने सकेगा यह याद रखना अरुन वर्मा ने यह थपड तुम्हें नहीं जीजी ठक्राल के बेजे को मारा है उसकी बेहन तुम्हारे साथ भागने के लिए तैयार हो सकती है विकी हो सकती है डैड बात में जो होगा मैं देख लूँगा मगर ऐसा हो जाए तो अरुन वर्मा किसी को मुँ दिखाने के काबिल नहीं रहेगा कोमल में अगर बच्पना है तो इसका मतलब यह तो नहीं के तुम भी बच्चे बन जाओ अरुन तुम ज़रा समझ से काम लो घर में माजी हैं उनके सामने कोई हंगामा हो तो यह बात ठीक नहीं है यह तो अच्छा हुआ कि गीता उसे यहां ले आई और उसे दो-चार दिन यहीं रहने दो हम लोग उसे समझाएंगे हाँ समझाईए उसे और यह भी समझाईए कि मैं अपने दुश्मनों से तो लड़ सकता हूँ मगर जब अपने ही साथ छोड़ दे तो हलो किसे बात करनी है आपको कॉमल मैं विकी बोल रहा हूँ विकी तुमको कैसे पता चला कि मैं यहां हूँ जब कोई किसी से प्यार करता है कॉमल तो उसे कहीं ढूंड निकलता है I love you कॉमल I love you अगर तुम मुझे नहीं मिली तो मैं जहर खालूँगा ऐसा मत को विकी नहीं I love you तो फिर हमारे सामने एक ही रास्ता है आज रात कहीं भाग चलते हैं भाग कली शादी कर लेंगे क्या देखो मैं जैसा कहता हूँ वैसा सुनो कॉमल प्लीज प्लीज वरना वरना कह दो के तुम अपने भाई से डरती हो मैं दुनिया में किसी से नहीं डरती तो उनसे क्यों डरूँ? That's my girl लेकिन कल हमारे शादी हो जाएगी न, विकी मैं आज रात साड़े नौ बजे तुमें लेने आऊँगा तुम गेट पे रहना, okay? आज आना तुम, हा? कर दो कर दो कर दो जहाएँा एएएएएएएएएएएफ द Alors democrat ? करि एमाएएएँर? खायो? करियो कैसली ? करियो .... करियो लिवे दोSerum जिन्दी जाएंगे हम, जिन्दी जाएंगे हम, दूआ कर संगुने जिन्दी जाएंगे हम, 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 जि इक तुझे से हम दोरों के नाम दुड़े है से मस्त राने शाम दुड़े है से मस्त राने शाम दुड़े है जिन्दगी हर अदम एकने जग है जिन्दगी हर अलम एकने जग है अजैपश चे नाम दूफ टुबा जिन्दगश जे जाने जाइपश 6 अच्छा गाते हैं दोनो अच्छा गाते हैं तुने ही सजाएं है मेरे हो तुम पे ये गे तोने ही सजाएं है मेरे हो तुम पेए ये तेरी प्रीत से मेरे जीवन में पिखरा संगी मेरी मीत से मेरे जीमन में बिखरांगी मेरा सब कुछ तेरी देने है मेरे मन के मी मेरे जीमन मेरा, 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 मेरा गावनमा मेरो इसर दशवी से मेरा रूप रंग है जिन्दगी हर पदम एक नहीं जंग है जित जाएंगे हम जित जाएंगे हम जित जाएंगे हम तू अगर तू अगर संग है जिन्दगी हर कदम लिखने ही जित जाएंगे हम जित जाएंगे हम जित जाएंगे हम दोक्टर साब, उन्हें सब कुछ याद आ गया है, लेकिन अरुन बाबो, इतना समझ लीजे, वो पंदरा साल बाद सोके उठी है, आप उनसे मिल सकते हैं, जाएए अरुन मा पत्रो मा, देखो मा, देखो हमें अपनी मा मिल गए, और तुम्हें अपने अच्छी हापस मिल गए मेरा बेटा, कितना बड़ा हो गया कैसे गुजारे होंगे तुने ये दिन, मैं तेरे लिए कुछ भी न कर सके नहीं मा, नहीं, तुम्हारा प्यार, तुम्हारा देवा होसला ही तो था, जिसने मुझे संदर आखा मा कितना अच्छा लगता है सुनने में, फिर देखा मा कोमल कहा है कोमल, कोमल उसे दो बता ही नहीं है मा मातुर साब के घर पर है तुम्हाराम करो, मैं अभी लेकर आता हूं कोमल को उसे पता चले हो कितनी खुश होगी मा कोमल, तुम मुझे अपना दुश्मन मत समझो, विकी ने मुझे बर्बात कर दिया है वो नाथ तुम्हे भी दस लेगा तुम जोड़ रही हो तुम विकी को उतना नहीं जानती, जितना मैं जानती हूं से यह खत मुझे विकी ने लिखे है, कोमल पिश्री साल, तिर्फ उसी की वज़ए से मुझे पूना जाना पड़ा आए बाशन के लिए, केलो उसकी छूठी मौहबत परियो यह खत यह मुझे दे वापिस कर दो यह खत मुझे वापिस कर दो इने विकी यह सब क्या है गुमल तुम इस नेच की बात बूमात आना यह सम्सकी प्ला है गुमल तुम किछा कहीं मैं जाना यह तुम मह तुम फरमाद कर देगा नहीं, विकी मैं तुमारे साथ नहीं जाओगी नहीं नहीं कोमल विकी कुर टे रर घाल को किक कुर विल्ट कि जू सुनिहीं, चली चलीई कर अ जैसे, जो बनादिक जो दरें हो ठहली कीजिए, वो भाग केगा क्यों हो, अच्छाजी? कुन? कुनस हमारो पाद या जो भाग जा! भाग जा सला मैंने उसकी गाड़ी को देखा किपी बेरे में सी मारा उसकी हम ए फोरन पॉलीस को पॉन करना जी अची आफा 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 एदू एदू ये साब कुपता जी है? ये हाँ, कुपता जी एक की सारा था बेटी गा वो भी चली गई अरुन वर्मा जी तुम वही हारुन हो? हाँ, कुपता जी मैं वही हारुन एक दिन आप हमारे लिए ठक्राल से लड़े थे अब मैं आपके लिए ठक्राल से लड़ूंगा सच और जूट की इस जंग मैं इस पार वहारेगा मेरे हारने का सवाल ही पैदा नहीं होता लेकिन याद मुझे वहाँ उन दूनों लोग उने देखा है देखा है तो मैं उन्हें अदालत में देख लूँगा तुम जीडी ठक्राल के बेटे हो विक्रम कोई मजाक नहीं जस्ट रिलाक्स ओके? ठक्राल सहाथ मुलाकात के वक्त पूरा होगे इस्पेक्टर भोसले जी यह मेरा बेटा है जरा ख्याल रखिएगा आप बेफिकर रही हम एक दूसरे का ख्याल रखे हैं दुनिया ऐसे ही चलती है इस्पेक्टर भोसले See you कौन साथ? Good evening Mr. ठकराल तुमिया कैसे? यह बताने हैं के इंदुकुप्ता के खूनी विक्रम ठकराल के खिलाव सरकारी वकील की हैसियत से मुकदमा माई लडने वाला तुम्हारे जोश और तुम्हारी मासूमियत पर मुझे तरस आता है लेकिन जिस दिन अदालत में तुम मेरे सामने आ गए यह सारा घमंड हमेशा के लिए भूल जाओगी मुझे भूलने की आदत नहीं है मिस्टर ठकराल इसलिए तो सब कुछ याद है याद है मुझे फासी की सजा सुनके एक निर्दोश का घवरायवा चेहरा अंधेरे घर के सन्नाटे में उसकी पत्नी की आवाज मुझे सब याद है तुम किसकी बात कर रहे हो बात कर रहा हो उस तीपक वर्मा की जो आपके बहरेमी के हाथों फासी के तक्ते पर मर गया उस आर्थी की जो आपकी संदली के कारण पंद्रा बरस तक एक पागल खाने में जिन्दा लाश की तरह रही मैं उन्हें की बात कर रहा हूं तुम तुम उन दोनों का कैसे चानते हूं मैं उन दोनों का पेटा हूं ठगराल साहब जिंदगी बहुत अजीव ठगराल साहब शत्रंच के महरे वही हैं मगर बाजी पलट चुकी और कुछ कहना जाते हैं आप आपको एक मश्वरा देना चाता हूं मिस्टर ठगराल बिलकुल मुफ्त अपने बेटे से कहिए अपने चुरूम का इकरार कर ले उसे तो हर हाल में फासी होनी है कम से कम आप मेरे हातों एक मुकदमा हरने की बेज़ती से तो बच जाएंगे गुटबाई में सटर ठगराल में तो हुट this कितर कितर कित लिल कितर कितर मुकदमे की कारवाई शुरू की जाए यह मुकदमा कहानी एक गरीब घराने में पैदा हुई नेक और शरीफ लड़की इंदु गुपता की जो आज जिन्दा नहीं है उन का यह मुकदमा भयानक ज़रू है लेकिन पैचीदा नहीं है थोड़ी देर में आप जान लेंगे के इंदु गुपता का खुनी कोई और नहीं बलकि मुल्जमों के कटगर में ख़ड़ा यह विक्रम ठकराल है यह विक्रम ठकराल जिसनों उस लड़की को इस लावपरवाई से खतम कर दिया जिस तरह सिगर्ट फिकर कोई अपनी एड़ी के नीचे मसल देता और भूल जाता है मैं लॉड मैं यह नहीं जानता के इंसान मरने के बाद कहां जाता है और अगर गहीं जाता है अगर आत्मा नाम की कोई चीज है तो इंदु गुप्ता की आत्मा इस अदालत में मौजूद है कानून के चौकट पर इंसाफ का इंतजार कर रही है और मुझे यकीन है माई लॉड पूरा यकीन है कि वह यहां से आयूस नहीं लोटेगी थैंक्यों माई लॉड यूर ओनर सबसे पहले मैं अपने नौजवान सरकारी वकील को उनकी जोशीली और जजबाती तकरीर पर मुबारक बात देना चाहता हूं मगर साथ ही पानून की पहली किताब का पहला सबक भी याद दिला देना चाहता हूं कि अदालतों के फैसले जजबात की धुन में नहीं बलके अकल की रोशनी में होते हैं सरकारी वकील ने अपने जोशीले अंदाज में जो इल्जाम मेरे मुवक्कल विक्रम ठकराल के उपर लगाया है उसका मैं क्या जवाब दूँ इसलिए कि विक्रम ठकराल इंदू गुपता नाम की किसी लड़की को जानता तक नहीं है जानता है क्यूंके मुकदमे की शुरुवात वकील सफाई के इस नुक्ते शुरू हुई है कि विक्रम ठकराल और इंदू गुपता एक जुसरे से अज्रबी थे सब्से पहले माई यह साविद करना चाहता हूं कि यह छूट है मेरी पहली गभा है मिस कोमल वर्मा मिस कोमल वर्मा इंदू गुपता जिसकी यह तस्वीर है इससे तुम जानती थी मैं इंदू गुपता को जानती नहीं थी लेकिन दो बार मिली हूँ इंदुगुप्ता से तुम्हारी आखरी मुलाकात कब और कहां हुई मैं विक्रम ठक्राल के बैकावे में आकर उसके साथ भाग चाने को तयार हो गई थी और 16 जुलाई की रात को जब विक्रम ठक्राल मुझे डॉक्टर मातुर के घर अपने साथ ले जाने के लिए आया तो इंदुगुप्ता वाँ पहुच गई उसने मुझे फिर समझाने की कोशिश की उसके हाथ में एक खतो का पैकेट था वो मुझे दिखाना चाहती थी लेकिन विक्रम हमारे पीच आ गया और उसने वो पैकेट छीनकर अपने कोट की जेव में रख लिया तो फ्र क्या हुआ प्र फेर विक्रम ने इंदुगुप्ता को जोड से धख्ख देकर मुझे से दूर के इंदुगुप्ता मेरे उसके पास खड़े! Miss Komal Verma, अब तुम जा सक्तियो! एक मिनट! Your Honor, मैं Miss Komal Verma'sa कुछ सवालाद करना चाहूंगा! इचाजज़ते! Thank you sir! Oo, ये लो! ये लो, ये लो! आसु पूछलो! पूछलो आसु! नहीं नहीं घब्राओं नहीं, घब्राओं नहीं! देखो बेटा! मैं तुम से कुछ बहुत सीधे साधे और आसान सवाल पूछना चाहता हूं! और तुम उनका एक्तम सीधा साधा जवाब देना! ओके? बेटा, तुम्हारे माता पिता जिन्दा है? मेरी माँ है, पिता! नहीं है! क्या तुम बता सकती हो बेटा के तुम्हारे पिता जी कैसे और कहा गुजर गए? अब्जेक्शन माइ लॉर्ड! इन सवालों का मुकदमे से कोई तालुक नहीं! तालुक है, यूर्णर! बहुत गहरा तालुक है! ये मुकदमा किसी की जिन्दगी और मौत का फैसला करने वाला है! इसलिए मिस कॉमल से मुझे ये सवाल पूछने की इजाज़त दी जाए! आप ये सवाल पूछ सकते हैं! थैंक्यू, यूर्णर! हाँ तो कॉमल, तुम बताने वाली थी ना कि किन हालात में तुम्हारे पिता जी की मौत हुई? ने, किसी की तरफ मत देखू! आराम से मेरे सवाल का जवाब दो, मैं तुमसे पूछ रहा हूँ ना? बोलो, कैसे मौत हुई? उन्हें फांसी दी गई थी! फांसी? तुम्हारे पिता जी को फांसी दिलाने के लिए जिस वकील ने उनके खिलाफ मुकदमा लड़ा था उसका नाम जानती हो? जी तब तो ये भी जानती होगी कि विक्रम ठकराल उसी वकील का बेटा है? मैं ये पहले नहीं जानती थी, लेकिन लेकिन बाद में जान गई और जब तुमने जाना तो मनी मन में फैसला किया कि एक ना एक दिन अपने बाप की मौत का बदला उस वकील या उसकी ऑुलाद से लोगी और उसी इंतकाम के शौक ने तुमसे विक्रम ठकराल के खिलाफ चुटी गवाई देगी बहिया अब्जेक्शन माइलोड वकीले सफाई एक मासूम लड़की के आस्वों से मुझरम के हाथ ओपर लगे खून के धबबे थो नहीं से केंगे वो कॉमल वर्मा की गवाई को जूटा थावित करने के थुन में यह भूल गए कि विकरम ठकराल के चुम के तो गवाई और भी है मेरी अगली गवाई है दॉक्टर आशा माथुर जी हाँ मैंने इसी को देखा था यही चैरा यही था वो मिलाड यह वही है मिस्स माथुर पुलिस की रिफूर्ट के मताबिक आपने बैयान दिया है कि जब आपने खुनी को देखा तो आप अपने गेट के पास खड़ी था जी और उसी रिपूर्ट के मताबिक वो जगा जहां इंदू गुपता की लाश पड़ी थी वहां से गेट जहां पर आप खड़ी थी वो फासला खरीबन बाइस गज़ का था जी हाँ मिस्स माथुर बाइस गज़ का फासला और तूफानी रात कम रोशनी क्या आपको यकीन है कि आपने खूनी को अच्छी तरह से पैचान लिया हो मैं मानती हूँ कि यह मुश्किल है वगर सची ही है कि मैंने इसी को देखा था ये बताएए कि खूनी ने क्या पैन रखा था उसके बदन पर कपड़े क्या थे कोट और पैंट कोट और पैंट या सिरफ कोट या सिरफ पैंट दोनो कोट और पैंट दोनो दोनो, हाँ हाँ दोनो मिस्स माथूर, क्या मैं यह जान सकता हूँ कि आप अपने पती के साथ कहां गई थी और कहां से वापिस आ रही थी उस रात जी हाँ, डॉक्टर दस्तूर से हमारा पॉन्मिन था, हम दोनों वही से आ रहे थे आप सच कह रही हैं कि आप डॉक्टर दस्तूर के पास ही गई थी डॉक्टर दस्तूर आखों के बहुत माने हुए डॉक्टर है और उनकी रिपोर्ट के मताबिक आपकी आखें कमजोर हो गई है छायद यही उनकी रिपोर्ट है, देखिए, क्या ये सही है? जी मिस्स माथूर आपकी आखें कमजोर होने के बावजूद आपने इतने डिस्टन से खुनी को पहचान लिया क्या ये भी सही है हाँ हाँ मैं कह रही हूँ थैंक यू थैंक यू मिस्स माथूर आपका जवाब ही मेरा सवाल था अब आप जा सकती है तेंक्यू यूरॉणर। जनाब डिफेंस कॉंसल खुनी और इंसाफ के पीच में ज्यादा से ज्यादा फासल आने के कोशिश कर रहे हैं। लेकिन वो कामयाब नहीं होंगे। इसलिए कि प्रॉसिक्यूशन के पास एक ऐसा गवाह है। जिसना 22 गस तो क्या, खुनी का 22 इंसे भी नजदीक से देखा है। ये लड़का, यही लड़का दिवार पे चड़के भाग रहा था। मैंने इसे पकड़ने की कोशिश की, लेकिन ये भाग निकलने में कामयाब हो गया। मैंने इसे बहुत करीब से देखा है मैलोड। और मुझे किसी खिसम का धोका हो, सवाल ही नहीं पैदा होता। डॉक्टर माथौर, जब खुनी वहाँ से भाग गया, उसके बाद आपने क्या किया। मैं उस जगह पे वापिस लोटा है, जहां पे लाश पड़ी थी। जाहिर है कि पुलिस के आने तक, आप लाश के पास ही थे और आपने लाश को हाथ तक नहीं लगाया। जी नहीं, यहां मैंने लाश को कोट सE जरू ढख दिया थे तो.. आप कोट अपने घर के अंदर से लेकर आये थे क्या? जी नहीं, मैंने अपने कोट अठका, लाश को. ओ, I see. तो उस रात, आप कोट पहने हुए थे? जी हाँ, बिल्कुल, यकीनन मैंने कोट पहना हुआ था. यानि के आप कोट और पैंट दोनों पहने हुए थे? यहीं, बिना पैंट के मैं कोट नहीं पहना करता. तो आप कोट भी पहने हुए थे उस रात? वाट इस बार बार वही पूछे जारें कोट पहना हुआ था, सौबार कह चुका हूँ. I'm sorry to have bothered you, doctor. I'm sorry. यहीं, आपकी बीवी ने अपने बयान में कहा है, कि जब खूनी उनके सामने था, तो आप नहीं थे, और जैसे ही आप आए, तब तक खूनी भाग जुका था. यानि आपकी बीवी ने आपको और खूनी को एक साथ उस मुकाम पर नहीं देखा, क्या यह सही है? यह सही है, इस करेक्ट, करेक्ट. और आपकी बीवी ने अपने बयान में यह भी कहा है, कि खूनी ने उस रात कोट पहना हुआ था, यह बार-बार कोट-कोट, अब आप कहना कह चाते हैं? मैं यह कहना चाता हूँ, डॉक्टर माथौर, कि यह भी तो हो सकता है, कि गैरेज में गाड़ी पार्क करने के बाद, आप अपने पत्ली की बजाए सीधे वहां पहुँचे, जहां इंदू गुपता आपका इंतदार कर रही थी, हो सकता है, कि इंदू गुपता के साथ आपकी बीवी को बता देगी, आप मारे घुसे के आग बगुरा हो गए, और उसी घुसे में आकर आपने इंदू गुपता का खून कर दिया, इस से पहले कि आप कुछ सोच सकें, आपने देखा, कि आपकी पत्नी गेट के पास पहुँच गई है, आँखों की कमजोरी, बा आपका पहला रियक्शन ये हुआ, कि आप गाल्डन की तरफ भागे, लेकिन दूसरे ही लम्हें आपको ख्याल आया, कि शायद आपकी बीवी ने आपको ठीक तरह से पहचाना नहीं, आप चक्कर लगाकर गैराज की तरफ से बीवी की तरफ आए, और अपनी बीवी को धोक आपके खून के निशान थे, इसलिए आपने बड़ी चालाकी से वो कोट उतार कर इंदु गुपता की लाश के ओपर ढाल दिया, बाद में लोगा ने समझा, कि शायद वो कोट के ओपर निशान इंदु गुपता की लाश के ही हो, हक्वास है, भंसेंस, कि आप ये कहना जा माथर, माथर, इस कहानी में एक कमजोरी है, अगर इंदु गुपता का खून वागई डॉक्टर माथर ने की होता, तो पुलीस को फोन ही क्यों करते है, और अगर विक्रम डॉक्र माथर के घर गया नहीं था, तो वो फोन करकी ये कैसे बता सकते थे, कि मिस्टर विक्रम उन खास बात तो ये है, कि जब पुलीस ने विक्रम ठकराल को गरिफतार किया, ना तो वो कोट पहने हुए था, ना ही कोई चाकू उसके पास से बरामद हुआ, और ना ही उसके बदन पर कोई खून के दाग थे, पीस मिनिट के अर्से में खून के दाग मिटाई भी जा सकते है चाकू या कोट कहीं फेके भी जा सकते हैं, कहीं छुपाई भी जा सकते हैं, मैं ये फिर कहता हूँ, यो रॉनर, कि सोना जुलाई की रात विक्रम ठकराल ना तो कोट पहने हुए था, और ना ही उसके पास कोई चाकू था, मैं अदालत को, और खास तोर से वकील सफाई को पे खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ, विक्रम ठकराल का चुपाया हुआ कोट, और ये चाकू मिल चुका है, विक्रम के गुना सबूत बनकर अदालत के सामने मौझूद है, ये है वो चाकू जिसकी जबान ने इंदुकुपता के सख्वों का खूल दिया, इस चाकू के दस्ते पर विक्रम के उंग्लियों के निशान के सुरत में विक्रम के जर्मों की दास्तान आज भी लिखी होगी, और चुछ जर्म की दास्तान ये चाकू नहीं सुना सकता, ये कोट पूरा कर देगी, जो चुप रहेगी इस दबाने खंझर, लहू बुकारेगा हास्ती का, यारानर, बेगुनाख खून के दब्बे, फुकार फुकार के इंसाफ के लिए भर्याद कर रहे हैं विक्रम का ये कोट, अपने रोई रोई से विक्रम के जुरम का इक्रार करता है मारा दारब के सामने इंदुकुप्ता की जबान बनके इंसाफ को अवाद देता हूँ कि विक्रम ठाकरार के गुनाओं का सबूद ये जूचे, ये सच है ये मेरा कोट नहीं जजज साब, मैं कहता हूँ ये तुवारा कोट है मिलोर्ड, ये कोट, ये कोट विक्रम का नहीं है ये रहानर, मैं दावा के साथ कह सकता हूँ कि ये कोट विक्रम का ही है मैं भी दावा के साथ कह सकता हूँ कि इस नहीं का कोट कभी मेरे परता ही नहीं तो भे कैस नहीं का था उसका कोट सा वेद नहीं का था प्रविक्रम ने कहा ता के विक्रम ने कोट पहने नहीं था मैं लोड मिस्टर ठक्राल ठीकी कहा था ये कोट और ये चाकू फिक्रम का नहीं है लेकिन इन्होंने ये भी कहा था कि उस राद फिक्रम ने सफेद रंका कोट पहना था मेरी अदालत से दर्खवास्त है कि प्रोसेक्यूशन को कुछ वक्त दिया जाए ता कि वो कोट और चाकू तलाश कर सके अदालत प्रोसेक्यूशन को तीन दिन का वक्त देती है और उसी के साथ आज की कारवाई बर्खास्त की जाती है सगराम जी साहिब बाहर का दर्वाजा बंद कर दो बरा साहिब चिगरेट? नो थैंक्स चेर्स तुम सोच रहे होगे कि मैं तुम पर इतना मेरवान क्यों? उसकी दो बजे एक तो तुम्हारे डैडी ने बड़ी अच्छी बात कही कि लोग एक दूसरे के काम में आएं दुनिया ऐसे ही चलती रहती है और दूसरी तुम्हारे अखिलाफ जो वकील है ना हरून वर्मा उसकी और मेरी पुरानी खुनस है उस साले ने दो केस क्या जीत लिये वो समझता है हम पुलीस वाले उसका गुलाम है नॉंसंस सुनिये यहां आईए बोला आज शाम होने से पहले एक पचास हजार कमाना चाहेंगे आप पचास हजार? वो कैसे? मुझे एक घंटे के लिए छोड़ना होगा घबराइए मत पैसे पहले मिलेंगे छोड़ी का बाद में यहां पचास हजार यहां पचास हजार देर तो नहीं हुई नहीं लेकिन एक घंटे का मतलब एक घंटा मुझे के विश्वास रखिये इंस्पेक्टर कम तुरूब ताइक्स यार्टोरी तुम नहीं यादे तो ये कोट और शाको मुझे आसी के तक्ते पहुचा देते मैं इन सारे शबूदों खतम कर दूँगा और ये इंदू की चिख्टे विचरा देना ओके अब जल्दी कर थांक्स यार्ट प्लिस्टेशन वाले खुद आपको लेने आया है हुज़ूर चलिए आपके लिए गाड़ी ये नहीं वख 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 हमें आपके पिताजी ठक्राल साथ कुझे समझाना है कि हमारा पुलिस्टेशन इमान खरीदने और बेशने के दुकान नहीं ये ही पुलीस वरहा खनों ये ही आप सबुत के साथ चलाब करीड ये रा तुमारा कोटा चाकू इंस्पेक्टर तैजाब में एक मिनट में गल जाएंगे मैंने अपना काम कर दिया इंस्पेक्टर अब तुम अपना काम करण ये तुम क्या क्या रहो टोड़ी मैं ठीक है रहा उंकर शक्राल साब हमें कुछ करना चाहिए अगर ये खत कोट तक पहुंच गए तो हमारे सारे सुबूत सारी कोई ये गलत शाबित हो जाएंगे फिर दुनिया की कोई भी टाकत विक्रा हमको नहीं बचा सकेगी सर्थ लोग क्या कहेंगे इतना बड़ा वकील अपने पेटे को नहीं बचा सका यहारून खुर्मँ मूर्म जितना बीर उपया हमकेदे लेकिन वो ऐसे नहीं मने घथा कराद साफ को तरकीब को रास्पा को होगा आपकराद के विलिदी येखिए करत के पारे के विलिदी Teah करत के पारे के विलिदी येखिए आपकराद के शाफिए मुकदमे की कारवाई शुरू की जाए इस मुकदमे में कुछ नई पेचित गया पैदा हो गई है मेरी अदालत से दरख्वास्त है कि प्रोसिक्यूशन को चन्द दिनों की और मुहलत दी जाए अदालत प्रोसिक्यूशन को तीन निटी मुहलत देती है उसी के साथ आज की अदालत बरखास्त की जाती है क्या कह रहे हो अरुन? मैं ठीक है रहा हूँ, यह पढ़ लो तुम्हारी मां हमारे कब्जे में है और अगर उससे जिन्दा वापिस चाहते हो तो आज रात के दो बज़े विक्रम के सारे खत लेकर अकेले बुरी बली पार्क में आजाए माई गड़ यह भाई मुझे दो बज़े से बहुत पहले यह पता लखाना के माँ खाना बहुत करबड कर दी उन्होंने माई च्रोंगा ने उन्होंने अरे दुनिया है एक लतीफा सुनता जा और हचता जा जीने का सीखता तरीका साहिवां और पीने का सीखतारीका जूम्ले घुम्ले खूम्ले button तेञा हम दोट आई ले म Предबदे बसे करी आई मुआ माहिन पक्राम जूम्ले नंपरे हम देशन एास्ट लिडिक लिड लिडिक लिड़का अई किने किल लिड़का. in шakumma ready, generalize.. . . arl agri, mmh blah blah आक्त्तु KU, बेरा बैर कदा चाचा रांजिकरा हुआ हुआ है हुआ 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 है को कर दो जूमे जूमे गदर काव नगया तोनो नीमे शर애ब जाता पिजिए, उसको ऊपर बहुठ गुडियायन टॉनिसाब अरून! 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 इयाओ! राओ! राओ! याद! हाद! राद! राद! झाल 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 क्या हुआ बिटा मा गाड़ी को भी इसी वक थरा बोना था अरुन अरुन वो देखो मा तुम अंदर की दरवासे अपकी तरह से बन कर दो अरुन मा तुम बाहर मत निकला मा झाल झाल हज़ whet कर दो 30-ivos कर मैं कर आई कर चिए पोड़ जैसもし क्लाो ठुम ँझेत回去 कर भी कर दो हाँ अए आन्या आई याँ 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 वो बार आगा आगाओ करे बार माले है ह पुलिस हो नहीं आई नहीं दागा सब वो ठक्रास आवाए है अरे पहले तो यह बोड़ी को तो ढिकाना है तकार अरे पड़ा ले यार तुझा गाड़ी के पाज़ा और उसकी मा को निकार इदा तो कोई भी नहीं सब रक्ते ओू, अ़िका यहँे रुनास को तगायदेग जया शचाख को विए पनेो λीवाए इंदेगी नहीं विएए़ी नहीं प्लाव चुचाँ प्रूद, खुको का बज़, खुको का थाए अरुन! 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 अरुन, अरुन! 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 अरुन के दुबान बंद रखने के लिए ये भी काफी है ले चलो अरुन! अरुन! कविनो! तुम इसे कही नहीं ले जा सकते! कही नहीं! मजी चली जाएं यहां से! अरुनाब हम तो सिर्फ सूद लेकर जा रहे हैं जे यहां तो असल भी मिल गया ठकराल! छोड़ दे इस बच्ची को! मैं कहती हो छोड़ दे इसे! MagKK! अरुना़ खाएं अरुना़ gateley' कविन ऐाएं! 70 7 आरुनाल आरुनाव सहिस शे स mendख बचिनाव सूर इसनुनाव तारों को, आख लगाकर हम राशन कर लेंगे अधियारों को आख लगाकर हम राशन कर लेंगे अधियारों को जन का मतलब लेना है, मों से भी क्या जर्ना है जन का मतलब लरना है, वाज से तीर्या लरना है, जन का मतलब लरना है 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 हां ओच सताया हर टार ऐसे परबाद कर दिया ऐस नहीं आज आज चुटिति चुटिति छुटित गाहत आज मार चुटिति तरह को हुआ है कि अज़ आजयर एक्राइब कि अज़ा है कि इंग ठाज पक्रम खिद्ध करें यह दैनख विकर्म डगार उर्फ विकी को खौफनाक कतल के जुर्म में जेर दफ़ा 302 के तहट सजाए मौत करार देती है सजाए मौत करार देती है इसी दुनिया में दोज़क है इसी दुनिया में जन्नत है यहां होते हैं सबके फैसले यह वो अदालत है जिल जाएंगे हम हुआ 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 है हुआ है